BCD Tech के इस भाग में आप सभी का स्वागत है दोस्तों Asus Genphone 5, 5Z, Huawei P20, P20 Lite, P20 Pro, Honor 10, Oppo R15, R15 Pro, Oppo F7, Vivo V9, Vivo X21, OnePlus 6, LG G7, G7 Plus ThinQ क्यों इन सब phones में क्या common है नौच, iPhone 10 वाली नौच दिखने में तो अच्छी लगनी रही है, तो फिर mobile phone companies क्यों अपने mobile phone के अंदर नौच को दालती चली जा रही है, चलिए देखते हैं अगर आपने अभी तक BCD Tech को सब्सक्राइब ने किया, तो अपनी YouTube एप पर सर्च करें BCD Tech और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, और साथी में अगर आप इस घंटे को बजाओगे, तो हमारी वीडियो अपलोड होती, सबसे पहले देख पाओगे दोस्तो, हर साल हमें मुवाइल फॉन में कुछ नया देखने को मिलता है, जैसे कि 2017 में हमने डियोल रियर कैमर आले फॉन्स देखे थे, इस साल बैजल लेस, फुल व्यू डिस्प्रे और अब नॉच, कई लोगों को ये नॉच पसंदार हरी है, कई लोग कह रहें कि नहीं, भद्धी दिख रही है, तो फिलाल जो भी हो, मुवाइल फॉन कंपनीज अब भाग रही हैं नॉच की साइट को, अब नॉच क्यों, क्योंकि दोस्तो, अगर बात करें, 2017 या फिर 16 एंड की, तो उस समय कुछ मुवाइल फॉन कंपनीज ने, फुल व्यू डिस्पली वाले उसको लॉंच किया था, और इनी में से एक फोन था, MI Mix 2, यह फिर MI Mix, और यह फोन आया था, 18-9 एक्सपेट रेशो के साथ, और साथ में दोस्तो, इस फोन में मिल रही थी, बैजल लेस डिस्पली, मतलब कि, जो उपर और नीचे को, एक्स्ट्रा पोशन दिया जाता है, जि लोग भी इस ट्रेंड को पसंद कर रहे थे, क्योंकि maximum area, front का display से cover था, और ऐसे case में, एक छोटे से form factor में, एक बड़ा display मिल रहा था, जैसे कि, अगर आप को याद होगा, MI Max, जो कि 6.2 यह फिर उसके लगबग display के साथ आ रहा था, बिल्कुल उतना ही बड़ा display, आपको 5.5 time form factor में मिल रहा था, मतलब की width को ना बढ़ा के display बढ़ रहा था, तो लोगों को यह concept पसंद आया, आता क्यों नहीं, क्योंकि पूरा display cover up हो रहा था, small form factor में बढ़ा display मिल रहा था, तो यह trend तब से बना आया, अब दोस्तों प्रॉलम यह आती है, कि Xiaomi वालों ने तो अपना जो concept था, उसको clear कर दिया, front camera नीचे के side को दिया, और जो speakers से, जिसको receiver speakers भी वोलते हैं, वो कुछ tunnel के थुरू pass on करके, उपर के side को दे दे, अब इस design में एक दिक्कत थी, दिक्कत यह थी कि selfie जो camera app है, वो तो घुमाने पर घूम जा रही थी, जबकि most of the application, वो front camera को घुमता हुआ, रेकोनाइस नहीं कर रही थी, तो ऐसे case में, अगर आप किसी से video कॉल कर रहे हो, या फिर किसी से group chatting कर रहे हो, तो camera आपका उल्टा दिखता है, या फिर आपका हाथ उसको block कर रहा था, और दूसरा, जो speaker थे उपर, वो आपकी privacy को leak कर रहे थी, क्यूंकि आवाज इत पा रहे थे, तो ये दो बड़ी दिक्कतें थी, इस design के साथ, और तीसरी, चौथी, पांचवी, ऐसे और भी बहुत सारी दिक्कते थी, जैसे कि, अगर आपको आगे कोई sensor दालना है, proximity, ambient, ये फिर face unlock, इस टैप के कोई sensor दालने है, तो उसके लिए, आगे कोई sensor दालने है, उपर नीचे से जो बैजल थी, उसको minimize करका जाए, उसको कम से कम बनाए जाए, बट दोस्तों, यहाँ पर किसी limit से नीचे जाना possible नहीं था, तो हुआ क्या, यहाँ पर width फोन की वही रही, जो कि nominal 5.5 inch की फोन में देखने को मिलती है, मतलब कि 75 mm, जबकि length को बढ़ा दिया दोस्तों, mobile phone companies 75 mm से ज़्यादा चोड़ा phone बना नहीं सकती थी, क्योंकि हाथ में hold नहीं होगा, जबकि length कितने भी बड़ी कर दी जाए, तो यहाँ पर mobile phone companies ने यही किया, length बढ़ा दी, और length बढ़ाने के साथ साथ उपर नीचे जगा छोड़ दी, और इसी जगा में उन्हो सब्सक्राइब, तो यह तो दोस्तों हो गया, design, full view, display, 18-9 का, आप mobile phone companies क्या कर रही है, इस उपर और नीचे लिचे स्पेस को भी cover करने की कोशिश कर रही है, अगर वो पूरी तरह से cover कर रहे हैं, जैसे कि MI MIX2 में cover थी, तो क्या होगा, फिर वही दिक्कत आएगी, privacy आपकी सेफ नहीं रहेगी, और camera कहीं और दालना पड़ेगा, यह फिर पॉप अप करना पड़ेगा, तो यहाँ पर companies को लगा करके कि नहीं, ऐसा नहीं करना चाहिए, हम लोग क्या करें कि बीच में जो spacing है, कहीं पर बीच में खड़ा दालके, या फिर एक space को uncover करके, वहाँ पर ज और जो छोटा सा area है, जहां पर आपको camera देखने को मिल रहा है, वहीं पर सारे sensors दाल दीगे है, अब इससे फैदा यह होगा, कि जो camera है, उसको नहीं pop-up करके बहाँ निकलना पड़ेगा, या फिर नहीं नीची के साट को लगाना पड़ेगा, वो आपका उसी area में है, और ऐ वीडियो कॉल करते हो, या फिर सेल्फी लेते हो, तो आपको अपने phone को tilt या फिर भूमाने के जुरूत नहीं पड़ेगी, दूसरा, अगर आपको कोई कॉल कर रहा है, तो उस परसन के आवाज आप ही सुन पाओगे, दूसरा कोई और नी सुनेगा, तीसरे, nominal sensors, proximity, ambient, face unlock, retina scanner, ये सारे आपके आराम से उपर के साइट को embed हो जाएंगे, तो फिलार नौच की वज़े से, यहाँ पर ये चीज कर पाना possible हुआ है, और ये दोस्तों कोई design concept नहीं है, कोई look concept नहीं है, ये सिर्फ sensors को दालने की positions हैं, अगर वो नौच नहीं होती, तो sensors आपके arbitrary बिखरे प जालना पड़ता, तो ऐसे केस में आपकी privacy, आपका phone, आपका data और दोस्तों नजाने क्या-क्या, आपका click हो सकता था, तो इसी वज़े से mobile phone companies ने अब नोच दानी शूर की है, इससे एक फायदा ही हो गया, display बड़ा हो गया, जहां 18-9 का expectation चल दा था, अब 19-9 का expectation आ गया, औ और साथ में दोस्तों, आपको sensors जो nominal phones में मिलते हैं, वो सब मिल रहे थे, same position में मिल रहे थे, same side में मिल रहे थे, और आपकी जो privacy थी, protection थी, वो भी safe रह दिये, तो दोस्तों, नोच आपका concept आया है, front sensors की विज़ल से, यहां पर mobile phone companies को अपना display और बड़ा करना था, ताकि व पूरी area को cover कर पाएं, यहां पर cover करने में एक दिक्कत हो रही थी, कि आप sensors का लगाएं, तो यहां पर company ने सोचा, कि एक notch डाल दी जाए, और उस notch में, जितने भी sensors हैं, जो कि front side में लगते हैं, वो सब डाल दी जाएं, और इसी विज़े से, इस notch का concept आया, तो आप सभी को notch के बारे में पता चल गया, तो अब जब भी आप कोई notch अला phone देखोगे, तो यह समझ लेना कि उस notch में, उस phone के सारे front senses हैं, तो दोस्तों कैसी लगी आपको वीडियो, आपका कोई भी comment हो, कोई भी suggestion हो, इस channel को लेके, इस video को लेके, तो आप मैं से directly share कर सकते हूँ, तो इस झाल